Fortuner का एकमात्र खतरनाक कॉम्पिटिटर है MG GLOSTER, जो कि Fortuner के कंपैरिजन में ज्यादा वैल्यू फॉर मनी है, ज्यादा बड़ा साइज मिलता है, ज्यादा एडवांस फीचर्स मिलते हैं। बट इतना सब होने के बावजूद भी Fortuner की सेल्स को MG GLOSTER कुछ भी नहीं कर पाई, जिसके पीछे भी दो रीजन है। एक तो MG एक चाइनीज ब्रांड है तो लोग इस पर ट्रस्ट थोड़ा सा कम करते हैं। दूसरी चीज है ग्लोस्टर की लुक्स। साइड बाय साइड अगर कंपेयर करा जाए तो Fortuner के लुक्स ज्यादा अट्रैक्टिव लगते हैं ग्लोस्टर से। बट अब इसी चीज को काउंटर करने के लिए MG लाने वाला है MG GLOSTER facelift India के अंदर बहुत ही जल्द, जिसको अगर साइड बाय साइड आप Fortuner से कंपेयर करते हैं तो आप लुक्स के मामले में क्लियरली देख सकते हैं Fortuner इसके सामने कुछ भी नहीं है। बाकी एडवांस फीचर्स तो ग्लोस्टर के अंदर पहले भी आते थे, बट इसके अंदर और ज्यादा बढ़ा दिए गए हैं। और इसी MG GLOSTER facelift के बारे में ही आज की video में हम बात करने वाले हैं, जहां पे हम आपको बताएंगे इसके सभी फीचर्स, सभी लीक्स और थोड़ा सा कंपेयर करेंगे इसको Fortuner के साथ और देखेंगे क्या नए वाली MG GLOSTER facelift के आने से Fortuner की सेल्स पे कोई अफेक्ट पड़ेगा या फिर नहीं। तो अब और देरी ना करते हुए शुरू करते हैं आज की video. बट उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब और video को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना अगर आपको video पसंद आती है। अब जल्दी ही चलते हैं video के अंदर और बताते हैं आपको MG GLOSTER facelift के बारे में हर एक चीज। ये है हमारी नए वाली MG GLOSTER facelift। अब आप लोग बोलेंगे कि इस गाड़ी के ऊपर तो मैक्सस लिखा है, अभी समझाता हूँ। एक चाइनीज कंपनी है साइक मोटर्स कॉर्पोरेशन लिमिटेड, जिसका पूरा नाम है शंघाई ऑटोमोटिव इंडस्ट्री कॉर्पोरेशन, जो कि एक ऑटोमोटिव ब्रांड है। इस कंपनी के अंडर छह ब्रांड्स आते हैं, जिसमें से MG और मैक्सस दो इन्हीं के ब्रांड है। MG तो हमने बहुत सुना है, बट मैक्सस हमारे लिए नया है। जैसे रेनॉल्ट और डासिया की कहानी है, वैसे ही MG और मैक्सस की कहानी है। इंडिया और इंडिया की जैसी कंट्रीज के अंदर ये MG के नाम से गाड़ियों को सेल करते हैं, वहीं बाहर की मार्केट में ये मैक्सस के नाम से सेल करते हैं। जैसे कि जो इंडिया के अंदर MG GLOSTER आती है वो बाहर के देश में maxus D90 है, जिसका बाहर के देश में फेसलिफ्ट ऑलरेडी आ रखा है D90 facelift, जिसकी फोटोज मैंने अभी आपको दिखाई, जो कि इंडियन रोड्स पे भी काफी समय से टेस्ट हो रहा है। और जो ये टेस्ट हो रही है गाड़ी, ये होने वाली है MG GLOSTER facelift, जिसके लुक्स अगर हम साइड बाय साइड कंपेयर करें तो ऑलमोस्ट वही सेम लुक्स मिलने वाले हैं। थोड़ी बहुत कॉस्मेटिक चेंजेस हो सकता है ये कंपनी कर दे, और ये मान के चलो कि सेम यही लुक्स मिलने वाले हैं। होप करता हूँ आपको ये समझ आ गया होगा MG और मैक्सस का मायाजाल। अब पढ़ते हैं हमारे MG GLOSTER facelift पे। ये है हमारी नई वाली MG GLOSTER facelift, जो कि काफी समय से इंडियन रोड्स पे टेस्ट हो रही है। जैसे कि आप लोग नोटिस करेंगे इसका पूरा का पूरा फ्रंट एंड अलग है, यानी कि पूरी की पूरी फ्रंट प्रोफाइल चेंज करी गई है। और अगर आप इसको साइड बाय साइड कंपेयर करेंगे D90 से तो बिल्कुल वही सेम लुक्स देखने के लिए मिलती है। जहाँ पे सामने की तरफ हमको काफी बड़ी ग्रिल देखने के लिए मिलती है, मस्त ऐसे पतली पतली एलईडी डीआरएल देखने के लिए मिलती है। नीचे की साइड वर्टिकल हमको हेडलाइट प्लेसमेंट मिलती है। ऑल ओवर कंपोजिशन की बात करें तो काफी ज्यादा एग्रेसिव लुक ये गाड़ी देती है और Fortuner से तो कंपेरेटिवली अच्छी दिखने वाली है। बात करें इसके साइड प्रोफाइल की तो लेंथ में ये गाड़ी काफी ज्यादा बड़ी होने वाली है। अभी वाली Fortuner आती है चार हजार सात सौ पिचानवे एम एम की और ये गाड़ी आती है पांच हजार दो सौ चौदह एम एम की, यानी कि अभी वाली ग्लोस्टर से भी दो सौ एम एम बड़ी। विड्थ और हाइट में भी ये Fortuner से बड़ी होने वाली है, तो ऑल ओवर देखा जाए तो डायमेंशन में ये बड़ी है, यानी कि कैबिन स्पेस भी इस गाड़ी के अंदर काफी अच्छा मिलेगा। 360 डिग्री कैमरा मिलता है इस जहाज को चलाने के लिए। अठारह इंच के बड़े बड़े एलॉय व्हील्स मिलते हैं, डुअल टोन में रहने वाले हैं। पीछे की साइड भी इस गाड़ी के अंदर हमको सेम लुक्स मिलती है डी वाली, जहाँ पे बीच में हमको कनेक्टेड टेल लाइट देखने के लिए मिलती है एलईडी, साइडों में हमें वर्टिकल रिफ्लेक्टर्स मिलते हैं, बीच में हमको मैक्सस की बैजिंग मिलती है जहाँ पे हो सकता है ग्लॉस्टर की बैजिंग मिले। नीचे की साइड हमको दो दो एग्जॉस्ट मिलते हैं जो कि आप टेस्टिंग वाले वेरिएंट में भी देख सकते हो। अभी फिलहाल के लिए ग्लॉस्टर हमारी सिक्स सीटर और सेवन सीटर वेरिएंट के साथ आती है। फ्यूचर में भी ये गाड़ी सिक्स सीटर और सेवन सीटर दोनों ही वेरिएंट के साथ आने वाली है। इस गाड़ी के इंटीरियर की अभी कोई भी लीक्स नहीं आई है टेस्टिंग करते हुए, बट जब पूरी की पूरी गाड़ी सेम रहने वाली है डी नाइनटी से, तो इंटीरियर भी हो सकता है थोड़े बहुत कॉस्मेटिक चेंजेस करके इंडिया के अंदर भी वही सेम लॉन्च कर दिया जाए, जहाँ पे बीच में हमको साढ़े बारह इंच की काफी बड़ी टच स्क्रीन डिस्प्ले मिलती है। इसका मतलब ये नहीं कि बटन गायब कर दिए, बटन भी अपनी जगह ही रहने वाले हैं। कीलेस एंट्री इस गाड़ी के अंदर मिलती है, पुश स्टार्ट स्टॉप बटन मिलता है। ऑल ओवर इंटीरियर इसका काफी प्रीमियम रहने वाला है। फुल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है इस गाड़ी के अंदर, जिसके अंदर नेविगेशन वगैरह हर चीज चलेगी आपकी। थ्री स्पोक स्टीयरिंग व्हील मिलेगा काफी ह्यूज से, जिससे आपको फीलिंग आती रहे हर समय कि आप एक कितनी बड़ी गाड़ी चला रहे हो। सेंटर में काफी लंबा चौड़ा आर्मरेस्ट मिलेगा स्टोरेज के साथ। थ्री जोन क्लाइमेट कंट्रोल मिल सकता है आपको इस गाड़ी के अंदर। ऊपर की साइड काफी बड़ी सी पैनोरामिक सनरूफ देखने के लिए मिलती है। काफी बड़े बड़े एसी वेंट्स देखने के लिए मिलते हैं, जो कि सबको मिला के काफी ज्यादा अच्छा इसका इंटीरियर मिलने वाला है। लेवल टू एडास भी इस गाड़ी के अंदर हमको मिलने वाला है, जो कि इसकी सेफ्टी फीचर्स को काफी ज्यादा इनहेंस कर देगा और इसको और भी बढ़िया वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट बनाएगा। और तो और अभी खत्म नहीं हुआ है, आगे की दोनों सीट इसकी मसाज सीट्स रहने वाली है, हीटेड और वेंटिलेटेड सीट्स के साथ साथ। तो हुई नहीं सबसे वैल्यू फॉर मनी इस प्राइस पॉइंट के आसपास, जिसमें से कुछ चीजें ऐसी हैं जो कि अभी कंफर्म नहीं है। जैसे मैंने आपको बताया अब तक कोई भी लीक्स नहीं आई है इंटीरियर की, जैसे ही आती है हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। बाकी अभी फिलहाल के हमारे एक्सपेक्टेशन के हिसाब से काफी प्रीमियम इंटीरियर मिलने वाला है, जिसकी वजह से ये गाड़ी काफी वैल्यू फॉर मनी होने वाली है। इंजन ऑप्शन जहां तक है बिल्कुल सेम रहने वाले हैं जो ग्लॉस्टर के अंदर अभी मिलते हैं, जो कि सबसे बढ़िया है, जो कि हमारे टू लीटर का टर्बो डीजल जो प्रोड्यूस करता है 159 बीएचपी की पावर और 370 न्यूटन मीटर का टॉर्क। दूसरा इंजन ऑप्शन है टू लीटर का ट्विन टर्बो डीजल जो कि 213 बीएचपी की पावर प्रोड्यूस करते हैं और 480 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क। एट स्पीड के ऑटोमेटिक गियर बॉक्स के साथ ये गाड़ी पहले भी आती थी और अब आगे भी आने वाली है। प्राइस की बात करें तो थोड़ा सा इंक्रीमेंट देखने के लिए मिलेगा प्राइस के अंदर भी, जो कि ऑलमोस्ट 40 लाख हो सकता है स्टार्टिंग प्राइस एक्स शोरूम, यानी ऑलमोस्ट वही Fortuner के रेट में ही आएगी ये गाड़ी। एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट की बात करें तो ग्लॉस्टर के रिसेंटली अभी नए वेरिएंट्स आए हैं, जिस वजह से अभी हाल फिलहाल में तो इसका लॉन्च मुश्किल है, बट हो सकता है 2024 के एंड आते आते या फिर उससे पहले ही इस गाड़ी का लॉन्च हो जाए। वो जब भी होता है हम उसके ऊपर video जरूर लेके आएंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो, जिससे जैसे ही हम वो video लेके आए आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए। बाकी आज की video कैसी लगी आपको और आपका क्या कहना है नए वाली GLOSTER FACELIFT पे, क्या वो Fortuner की सेल्स को अफेक्ट करेगी, ये आप मेरे को कमेंट में बताना। बाकी ऐसी मस्त मस्त इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब और video को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। आज के video के लिए तो इतना ही था, मिलते हैं ऐसी किसी बड़ी सी video में, तब तक के लिए stay awesome, stay safe, bye bye.